तो हम प्रश्न देखते हैं, यदि z one equal to two minus iota y और z two equal to x plus three iota दो समान सम्मिश्र संख्याएँ हो तो x और y का मान ज्ञात कीजिए। तो हमने ये देखा है कि दो सम्मिश्र संख्याएँ यदि बराबर होती है तो उनके वास्तविक भाग आपस में बराबर होते हैं, उसी तरीके से काल्पनिक भाग भी आपस में बराबर होते हैं। तो चलिए इसे हल करते हैं। दिया गया है कि z1 one equal to Z two और z1 का मान टू माइनस आयोटा वाई है और z2 का जो मान है ये x प्लस थ्री आयोटा है। यहाँ पर देखिए ये वास्तविक भाग है या रियल पार्ट है और इस तरीके से लेफ्ट हैंड साइड में ये जो है ये वास्तविक भाग है। तो ये दोनों संख्याएं आपस में बराबर होंगी। उसी तरीके से यहाँ पर देखिए ये आयोटा है, ये काल्पनिक भाग है और यहाँ पर भी ये आयोटा है तो ये काल्पनिक भाग है। इसका मतलब ये है कि आयोटा के साथ जो गुणांक है ये दोनों आपस में बराबर होंगे। तो तुलना करने पर हम ये लिख सकते हैं कि x इक्वल टू टू, देखिए ये इसका राइट हैंड साइड का ये रियल पार्ट या वास्तविक भाग है और इस तरफ लेफ्ट हैंड साइड में ये जो टू है या दो है ये इसका वास्तविक भाग है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पर थ्री है और यहाँ पर ये माइनस वाई है, तो हम क्या लिखेंगे minus y equal to three, या फिर इसे आगे सॉल्व करके लिख सकते हैं y equal to minus three. तो इस तरीके से हमने इसे हल किया और देखा कि x का मान जो है वो टू मिला और y का मान माइनस थ्री मिला। इसी तरीके से एक दूसरा प्रश्न हल करते हैं। तो अगला प्रश्न है, यदि a plus b minus iota into three a plus two b equal to five plus two iota हो तो a और b का मान ज्ञात कीजिए। पिछले प्रश्न में जैसे हमने गुणांकों की तुलना की थी या फिर वास्तविक भाग की तुलना वास्तविक भाग से और काल्पनिक भाग की तुलना काल्पनिक भाग से की थी, तो उसी तरीके से इसे भी हल करना है। चलिए देखते हैं। दिया गया है कि a प्लस बी इन ये minus iota then three a plus two b equal to five plus two iota. तो ध्यान दीजिए कि यहाँ पर राइट हैंड साइड में ये वास्तविक भाग है और लेफ्ट हैंड साइड में ये वास्तविक भाग है। तो इसे हम लिख सकते हैं तुलना करने पर a plus b equal to five और यहाँ पर आयोटा के साथ में टू है, ये इसका काल्पनिक भाग है। उसी तरीके से लेफ्ट हैंड साइड में जो काल्पनिक भाग है वो ये है, लेकिन ऋण चिन्ह के साथ में। तो हम क्या लिखेंगे minus of three a plus two b equal to two, या फिर ये जो ऋण चिन्ह है इसे हम राइट हैंड साइड में भी शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये जो चिन्ह है इसे आप इस तरफ लिख लीजिए, दैट इज माइनस टू. तो हमें ये दो समीकरण मिल गए और पिछले कक्षा में आपने दो चरों वाले रैखिक समीकरण को हल करना सीखा है। इसमें एक विधि है ग्राफी विधि, दूसरा है प्रतिस्थापन विधि, तीसरा है विलोपन विधि और चौथा है वज्रगुणनखंड विधि। तो आप इसे जिस भी विधि से हल करना चाहें हल कर सकते हैं।
तो मैं यहाँ पर विलोपन विधि का इस्तेमाल करने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए, ये थ्री ए है और यहाँ पर ए है। तो पहले मुझे ये ए है, इसे विलोपित करना है। तो इस पूरे के पूरे समीकरण में मुझे ए का जो गुणांक है इन दोनों के लिए समान करना होगा। तो उसके लिए मैं इस पहले समीकरण में तीन का गुणा करूँगा। तो ये पहले समीकरण में तीन का गुणा करने पर ये जो समीकरण होगा ये हो जाएगा three A plus three B equal to fifteen. इसी तरीके से जो दूसरा समीकरण था three A plus two B equal to minus two, इस समीकरण को हमने एज it is वैसे ही लिख लिया। अब देखिए कि ये जो नया समीकरण है इसे हमने तीन का नाम दे दिया है और ये दूसरे समीकरण को हमने एज it is लिख दिया है। अब इसे घटा दीजिए, समीकरण तीन में समीकरण दो को घटा दीजिए, समीकरण तीन में दो को घटा दीजिए। तो देखिए ये थ्री ए और थ्री ए दोनों कैंसिल हो जाएगा अल्टीमेटली, या फिर इसे आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं three A plus three B minus three A minus two B equal to fifteen minus, और ये माइनस और माइनस प्लस हो जाएँगे तो आगे हम इसको लिख पाएँगे फिफ्टीन प्लस टू। अब ये देखिए थ्री ए और ये माइनस थ्री, ये दोनों कैंसिल हो जाएँगे और three B minus two B, तो ये हमें मिल जाएगा बी। तो इस तरीके से हमें जो बी की वैल्यू मिली है ये सेवनटीन हमें मिल चुका है। अब इसका इस्तेमाल हम करते हैं समीकरण एक में। समीकरण एक से, समीकरण एक क्या कहता है, A plus B equal to five, तो बी का मान यहाँ पर रख दीजिए, तो A plus seventeen equal to five, तो ये हमें मिलेगा A equal to five minus seventeen, so A equal to minus twelve. तो ये जो हमें प्रश्न दिया गया था जिसमें हमें ए और बी का मान ज्ञात करना था, उसके लिए हमें हल मिला है a equal to minus twelve और बी इक्वल टू सेवनटीन। अगर इसे आप क्रॉस चेक करना चाहें तो ए और बी का मान आप लेफ्ट हैंड साइड में पुट कीजिए, आपको ये सम्मिश्र संख्या मिल जाएगी। अब हम देखते हैं सम्मिश्र संख्याओं पर संक्रियाएं, जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग। जो सामान्य संक्रिया है उसका इस्तेमाल हम यहाँ पर करेंगे, या फिर आप दूसरे शब्दों में ये कह सकते हैं कि सम्मिश्र संख्याओं को जोड़ना, घटाना, गुणा और भाग करना सीखेंगे। तो पहला है योग या फिर एडिशन। तो मान लेते हैं कि एक सम्मिश्र संख्या है z one equal to A one plus iota B one, Z two है A two plus iota B two. ये दो सम्मिश्र संख्याएँ, इसे हमें जोड़ना है, तो left hand side left hand side के साथ जुड़ेगा और right hand side right hand side के साथ जुड़ेगा। तो इसे हम लिख सकते हैं A one plus iota B one plus A two plus iota B two. तो वास्तविक भाग जो है वो वास्तविक भाग के साथ जुड़ता है या घटता है, उसी तरीके से काल्पनिक भाग काल्पनिक भाग के साथ जुड़ता या घटता है। तो देखिए यहाँ पर a1 और ये a2 दो वास्तविक भाग हैं, तो ये a1 plus A two इसे हम एक साथ लिख लेंगे। इसी तरीके से देखिए आयोटा यहाँ पर भी है, आयोटा यहाँ पर भी है, तो इन दोनों से अगर मैं आयोटा को कॉमन ले लूँ तो हमें मिलेगा b one plus B two. तो इस तरीके से z one plus z two equal to हमें मिला a one plus A two plus iota into B one plus B two, या फिर इसे आप लिख सकते हैं real part of z one plus z two equal to A one plus A two and imaginary part of z one plus z two equal to this one, ये है B one plus B two. तो इसका हम एक आंकिक हल प्रश्न करके देखते हैं। यहाँ पर हमने ए और बी का वैल्यू ले लिया था। चलिए z three equal to two plus three iota हो और z four equal to three plus two iota हो, इन दोनों को हमें जोड़ना है। तो z three plus z four तो ये हो जाएगा two plus three iota plus three plus two iota. हमने सिर्फ वैल्यू पुट किया है। अब देखिए यहाँ पर ये वास्तविक भाग है और ये वास्तविक भाग है, तो इसे आप एक साथ लिख लीजिए, तो टू प्लस थ्री। सिमिलरली यहाँ पर आयोटा काल्पनिक भाग है और ये ये वाला काल्पनिक भाग है, तो आयोटा कॉमन लेंगे तो यहाँ पर हमें मिलेगा गुणांक तीन है और यहाँ पर जो गुणांक है ये दो है। तो देखिए तीन दो और तीन को जोड़ेंगे यहाँ पे मिलेगा पाँच, और इसी तरीके से यहाँ पर भी हमें पाँच मिलेगा। तो हमें मिला z three plus z four equal to five plus five iota. और दूसरे तरीके से आप अगर इसे लिखना चाहें तो लिख सकते हैं real part of z three plus z four equal to five. इसका मतलब ये कि ये जो सम्मिश्र संख्या है इसका वास्तविक भाग है ये पाँच है, और इसी जो सम्मिश्र संख्या है z three plus z four इसका जो काल्पनिक भाग है वो भी पाँच है। तो इस तरीके से हमने देखा कि दो सम्मिश्र संख्याओं को कैसे जोड़ा जाता है। अब हम देखेंगे दो सम्मिश्र संख्याओं को कैसे घटाया जाता है। तो एक सम्मिश्र संख्या है z one equal to A one plus iota B one और दूसरी सम्मिश्र संख्या है z two equal to A two plus iota B two. इसमें हमें व्यकलन या फिर सब्सट्रैक्शन ऑपरेशन को परफॉर्म करना है। तो यहाँ पर अगर हमें कहा जाए z one minus z two की वैल्यू निकालिए तो हम इसे लिखेंगे, पहला z one की वैल्यू लिख लीजिए A one plus iota B one और फिर minus A two plus iota B two. अब जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि वास्तविक भाग वास्तविक भाग के साथ जुड़ता या घटता है और काल्पनिक भाग काल्पनिक भाग के साथ जुड़ता या घटता है। तो सबसे पहले हम ब्रैकेट को ओपन कर लेते हैं। ये ब्रैकेट जब ओपन होगा ये माइनस है और ये प्लस है, तो हमें माइनस का साइन मिल जाएगा। ये प्लस है और ये माइनस है, दोनों का यहाँ पर गुणा हो रहा है, फिर हमें माइनस साइन मिल जाएगा और इस तरीके से हम इसे ऐसा लिख सकते हैं। यहाँ पर ये वास्तविक भाग है और ये वास्तविक भाग है, तो इसे हम ले लेंगे A one minus A two.
और ये भाग और ये भाग दोनों काल्पनिक भाग है, क्योंकि इसमें आयोटा है और इसमें भी आयोटा है। तो दोनों से अगर आयोटा को हम कॉमन ले लें तो यहाँ पर जो गुणांक बच रहा है ये है बी वन और यहाँ पर जो गुणांक बच रहा है ये माइनस बी टू। तो इस तरीके से हमें z one minus z two जो मिला वो है a one minus a two plus iota into b one minus b two. तो चलिए इसे हम एक उदाहरण से और समझने की कोशिश करते हैं। यदि z3 ये फाइव प्लस टू आयोटा हो और z4 ये जो है टू माइनस थ्री आयोटा हो, ये दोनों अलग अलग सम्मिश्र संख्या हैं, तो हमें z3 three minus Z four अगर निकालने कहा जाए तो हम लिखेंगे z3 three minus z four equal to five plus two iota minus two minus three iota. पहले ब्रैकेट को ओपन कर लेंगे, ये माइनस और ये प्लस, तो हमें यहाँ पर जो वैल्यू मिलेगी वो माइनस में आएगी, माइनस टू। ये माइनस और ये माइनस दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे या गुणा करेंगे तो हमें मिल जाएगा प्लस थ्री आयोटा। ये वास्तविक भाग है और ये वास्तविक भाग है, तो दोनों को हम एक साथ लिख लेते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर ये टू आयोटा और ये प्लस थ्री आयोटा, ये दोनों काल्पनिक भाग हैं, तो इसे हम आयोटा को कॉमन ले लेते हैं तो हमें मिलेगा टू प्लस थ्री। तो फाइव माइनस टू इसे हल करेंगे तो आपको मिल जाएगा थ्री। इसी तरीके से टू प्लस थ्री करेंगे तो आपको मिल जाएगा फाइव और ये फाइव आयोटा। तो इस तरीके से z three minus z four हल करने पर हमें मिला थ्री प्लस फाइव आयोटा। तो अगली संक्रिया है गुणन या फिर मल्टीप्लिकेशन। यहाँ पर हम दो फिर से COMPLEX NUMBER लेते हैं या सम्मिश्र संख्या लेते हैं, z one equal to a one plus iota b one, और दूसरी एक सम्मिश्र संख्या लेते हैं z two equal to a two plus iota b two. हमें z one into z two या दोनों दो सम्मिश्र संख्याओं का गुणनफल हमें निकालना है। तो पहले हम सम्मिश्र संख्याओं को वैसे ही लिख लेते हैं, a one plus iota b one into a two plus iota b two. तो वितरण नियम का यहाँ पर पालन होगा, जहाँ पर दो अलग अलग पदों का गुणन कर रहे हैं हम। तो पहले ये ए वन का गुणा पूरे पदों के साथ, तो a one into a two plus iota b two, फिर ये जो आयोटा बी वन है इसका गुणा इस पूरे पदों के साथ a two plus iota b two. अब अगले पद में ब्रैकेट को ओपन करेंगे, a one into a two करेंगे तो मल्टीप्लाई हमें मिलेगा a one a two plus ये जो आयोटा है इसे हम पहले लिख लेते हैं ए वन बी टू। यहाँ पे क्रम उतना महत्वपूर्ण नहीं है, इसे आप आगे पीछे भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर ये a one b two. Similarly यहाँ पर iota b one into a two है, आयोटा को पहले लिख लेते हैं b one a two plus यहाँ पर आयोटा है और यहाँ पर आयोटा है, तो दोनों का जब गुणा होगा तो हमें मिलेगा आयोटा स्क्वायर और ये बी वन और यहाँ से ये बी टू।
तो हमें ये पता है कि आयोटा का वर्ग जो होता है वो ऋण एक होता है, तो पहले हम मान रख देते हैं A one A two plus iota A one B two plus iota B one A two, ये हमें माइनस वन, हम जानते हैं कि आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है। यहाँ पर जब मान रख देंगे तो हमें ये जो पद है ये minus B one B two मिल जाएगा। अब ध्यान से देखिए, ये ए वन ए टू और ये बी वन बी टू, ये दोनों वास्तविक भाग हैं, तो हम इसे एक साथ लिख लेते हैं A one A two minus B one B two. अब काल्पनिक भाग इसमें आयोटा है और इसमें आयोटा है, दोनों आयोटा को कॉमन ले लेते हैं तो हमें मिल जाएगा A one B two plus B one A two. तो इस तरीके से Z one into Z two हमने परफॉर्म कर लिया है। इसे हम एक और उदाहरण के माध्यम से समझने की कोशिश करते हैं। Z three equal to one plus two iota ले लें और Z four equal to two plus three iota ले लें, दोनों का हमें गुणा करना है। Z three into Z four equal to one plus two iota और टू प्लस थ्री आयोटा। फिर से वितरण नियम का पालन होगा यहाँ पर, पहले इस एक के साथ पूरे पद का गुणा, फिर ये यहाँ पर दो आयोटा है इसके साथ पूरे पद का गुणा। तो one into two plus three iota, फिर ये जो टू आयोटा है इसका गुणा टू प्लस थ्री आयोटा के साथ, इसे हल करेंगे तो मिलेगा two plus three iota plus, देखिए टू इंटू टू यहाँ से मिलेगा four iota, two into three that is six, और iota into iota iota square या आयोटा का वर्ग। तो देखिए ये पद दो पद जिसमें आयोटा है तो इन दोनों को हम ऐड कर सकते हैं, सॉल्व कर लेंगे तो टू प्लस सेवन आयोटा, और आपको पता है कि आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है, तो वो वैल्यू हम यहाँ पर पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा माइनस सिक्स। तो टू माइनस सिक्स वास्तविक भाग है प्लस सेवन आयोटा, ये हमें मिल जाएगा minus four plus seven iota. तो इस तरीके से Z three into Z four जो हमने कैलकुलेट किया तो हमें मिल गया minus four plus seven iota. या फिर इसे आप इस तरीके से लिख सकते हैं, real part of Z three Z four equal to minus four and imaginary part of this complex number Z three Z four equal to seven. अगली संक्रिया देखते हैं जो कि भाग है या डिवीजन। एक COMPLEX NUMBER है z one equal to A one plus iota B one और दूसरा COMPLEX NUMBER है z two equal to A two plus iota B two. दो अलग अलग सम्मिश्र संख्याएँ दी गई है। इसे हमें z one upon z two या फिर z one में z one upon z two हमें कैलकुलेट करना है। तो इसे हम आसानी से लिख सकते हैं z A one plus iota B one upon A two plus iota B two. तो देखिए कि ऊपर एक अलग सम्मिश्र संख्या है और नीचे एक अलग सम्मिश्र संख्या है। तो इसे हल करने के लिए या फिर मानक रूप में परिवर्तित करने के लिए हर के संयुग्मी के साथ गुणा व भाग करते हैं। संयुग्मी क्या होता है थोड़ी देर बाद हम देखेंगे।
वो वास्तविक भाग और अधिकल्पित भाग के बीच में जो चिन्ह है उसे हम बदल देते हैं, तो हमें उसका संयुग्मी मिल जाता है। A two minus iota B two upon A two minus iota B two. तो थोड़ी देर पहले हमने ये देखा है कि सम्मिश्र संख्याओं को कैसे गुणा किया जाता है। तो अंश में जो पद है इसका गुणा इस अंश में जो पद है उसके साथ, और हर में जो पद है उसका गुणा इस हर में जो पद है उसके साथ हो जाएगा। इसे अब आगे आप हल करेंगे तो हर में जो राशि मिलेगी वो होगी ए टू का स्क्वायर। ये देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्म में है ये, तो A plus B into A minus B ये होता है A square minus B square. यदि ये फार्मूला आपको याद नहीं है तो साधारण तरीके से जैसे हम गुणा करते हैं वैसा गुणा कीजिए, आपको ये पद मिल जाएगा। माइनस आयोटा स्क्वायर और ये बी टू का स्क्वायर। यहाँ पर जो पद आपको मिलने वाला है उसे आप आगे हल कर सकते हैं। अब आयोटा स्क्वायर जो होता है ये माइनस वन होता है, वैल्यू यहाँ पर पुट करेंगे तो ये जो चिन्ह है ये कन्वर्ट हो जाएगा प्लस में, तो A one plus iota B one into A two plus iota B two upon A two का स्क्वायर प्लस बी टू का स्क्वायर। इसे हल करने पे आप वास्तविक भाग को अलग लिखेंगे और अधिकल्पित भाग को अलग लिखेंगे। इसे हम एक प्रश्न के माध्यम से समझते हैं, कुछ ज़्यादा आसान हो जाएगा। Z three equal to two plus three iota है और Z four equal to one plus two iota है, तो हमें Z three upon Z four की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। तो हम लिखेंगे two plus three iota upon one plus two iota. इसे हल करने के लिए हमने क्या किया था, हर में जो राशि है उसके संयुग्मी से गुणा और भाग किया था। तो हम इसे, ये जो वन प्लस टू आयोटा है इसका जो संयुग्मी है वो वन माइनस टू आयोटा और वन माइनस टू आयोटा, इसके साथ गुणा करेंगे। देखिए ये अलग समित संख्या है, ये भी अलग समित संख्या है, ये अलग समित संख्या है और ये अलग समित संख्या है, तो अंश का गुणा अंश के साथ होगा। तो ये जो टू है इसका गुणा पहले पूरे पदों के साथ वन माइनस टू आयोटा, फिर ये जो थ्री आयोटा है इसका गुणा इस पूरे पदों के साथ। और उसी तरीके से देखिए ये हर में जो दो अलग अलग समित संख्याएं हैं दोनों का जब गुणा करेंगे तो यहाँ पर a plus B into A minus B ये होता है A square minus B square. सीधा सॉल्व करके हम ये भी लिख सकते हैं या फिर साधारण तरीके से आप हल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें जो उत्तर मिलेगा ये मिलेगा ये वन का स्क्वायर फिर माइनस टू का स्क्वायर और आयोटा का स्क्वायर। इसे आगे हल करते हैं, two into one that is two और टू इंटू माइनस टू तो ये हमें मिलेगा minus four iota plus three iota into one तो ये हमें मिलेगा थ्री आयोटा। इसी तरीके से ये प्लस और ये माइनस है, दोनों का प्रोडक्ट या गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस, और ये three into two that is six, तीन और दो का गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा छः, और ये आयोटा और आयोटा का गुणा करेंगे तो आयोटा का पावर टू या फिर आयोटा स्क्वायर।
आगे देखिए, हमें पता है कि आयोटा का पावर टू या आयोटा स्क्वायर ये माइनस वन होता है। ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट करके इसे आगे हल करेंगे। तो वन का स्क्वायर वन माइनस टू का स्क्वायर फोर और ये माइनस वन। देखिए, ये टू यहाँ पर ये दोनों अधिकल्पित भाग के साथ में हैं तो आप अगर आयोटा को कॉमन ले लें तो यहाँ पर आएगा माइनस फोर और यहाँ पर आएगा प्लस थ्री। माइनस सिक्स और आयोटा स्क्वायर माइनस वन होता है, यहाँ पर यह वैल्यू पुट कर दीजिए। इसी तरीके से ये वन और ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई हो करके हो जाएगा प्लस फोर। इसे आगे हल करेंगे तो हमें मिलेगा two plus iota minus four plus three, यहाँ से हमें मिलेगा माइनस वन और ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई करके हो जाएगा प्लस सिक्स अपॉन फाइव, ये फोर प्लस वन फाइव। अब ये देखिए कि ये सिक्स और ये टू, ये दोनों रियल पार्ट है या वास्तविक भाग है, दोनों आपस में जुड़ जाएँगे। तो सिक्स प्लस टू ये आप पर मिलेगा एट और ये माइनस वन के साथ आयोटा का मल्टीप्लाई होगा तो आपको मिलेगा माइनस आयोटा अपॉन फाइव। तो इस तरीके से z three upon z four जो हमें मिला वो मिला eight minus iota upon five. या फिर इसे आप ऐसा भी लिख सकते हैं eight upon five minus iota into one upon five. तो ये इसके लिए उत्तर है। इसी तरीके से आप दिए गए समित संख्याओं को जोड़ सकते हैं, घटा सकते हैं, गुणा कर सकते हैं और भाग कर सकते हैं।